हेलो फैंस वेलकम बैक तो मैं चैनल विच इस वरांसी वरा गसराधासे स्टाइल और आज मैं आपके साथ शेयर करने चाहर हूँ बहुत ही सिंपल सी रेसिपी विच इस समोसा मैं अजवाइन नमक थोड़ा सा रिफाइंड ओयल मियौन के लिए एड करना है जीरा भी आप एड कर सकते हैं और इसको ठंडे पानी से गूठ लेना है जैसे आटे का रोटी का आटा डोह हम तयार करते बस यह थोड़ा सा सकत रहेगा रोटी का आटी जैसे सॉप नहीं समय तो अब हुं तयार करेंगे स्टोफिंग मसाला होता है समूसे अंदर वो पतेटों से बनता है आलू से आप चाहे तो आड़ कर सकते हैं यह मैंने सारे मसुखे मसाले आड़ करके जिसमें बेसिक मसाले हल्दी रेचली पाउडर गरम मसाला और सॉल्ट वगराइड करके यह हम अभी से हम रोस्ट करेंगे पहले मैं थोड़े से मुंफली रोस्ट कर ले रही हूं देसी गी में आप रोस्ट करें टेस्ट अच्छा बनेगा और इस तरीके से मैं पटैटो को एड़ करके फटाफट उसे रोस्ट कर ले रही हूं यह देखिए बिल्कुल अच्छे से रोस्ट करना है ऐसा लोक आ जाएगा अब यह रोस्ट हो गया है अब हम इसे ठन्ना कर लेंगे अब बनाते समूसे का जो कवर होता उपर का पहले हम आटे को मैदा जो है उसे लेंगे और एक बड़ा सा एक रोटी उसका बराएंगे और बीच में से कट करके ऐसे इससे ट्राइंगर शेव देंगे आप और पतला इससे रख सकते हैं कवर को मैंने थोड़ा ठीक रखा है और इस तरीक बातरवा के प्रेस करके पेस्ट कर देंगे ताकि यह फ्राइ करते समय खुले ना यह ध्यान रखना है अब लो मीडियम आँच पे फ्लेम पे फ्राइए कर लेंगे समूसे को अच्छी तरगी से सिख जाएगा दोनों साइट से तयानी तयार है और बच्चे हुवे मैदे से आप ऐसे स्नैक शोड़ शोड़े बना सकते हैं तो फ्रेंज कैसा लगा आप को वीडियो सर्फ करिए इससे सॉस के साथ चटनी के साथ मिलते है नेक्स वीडियो में तिल रेन स्टे ब्लेस्ट भी है और कीप स्माइलिंग बाइबाई